दोस्तों ये है Samsung D Freestyle Compact Portable Projector, काफी interesting projector है, चलिए इसे चेक करते हैं, चलिए जो box है इसकी unboxing कर लेते हैं, बॉक्स में ये super fast charging adapter दिया हुआ है, ये है type C to type C cable, इसमें कुछ booklets है, user vinyl, warranty card, quick start, guide, बॉक्स में आपको ये बहुत ही बढ़िया दिखने वाला compact remote भी मिलता है, और ये का dedicated buttons भी दिया हुआ है, और इस प्रकार कर रिमोट है, आपने Samsung के जो TVs है, उनके साथ में देखा होगा, और जो आखरी चीज बॉक्स में रह गई है, वो है ये portable projector, जिसका जो design है, ये थोड़ा सा अलग type का है, इसे आप इस प्रकार से angle कर सकते हैं, और इसको जो वजन है, ये projection है, वो ये side से होने वाला है, नीचे rubber padding दिया हुआ है, और ये जो area है, यहाँ पर speaker out vent है, projector के side में microphone के लिए option दिया हुआ है, और micro HDMI port है, प्लस type C port भी दिया हुआ है, इसे freestyle इसले कहा गया है, क्योंकि इसे आप किसी भी angle में place कर सकते हैं, इस प्रकार से या फिर directly, अगर आ इस प्रकार से stool पर रख दिया है, और सामने जो wall है, उस पर content project हो रहा है, मैंने इस angle पर इसे रखा हुआ है, तो projection ये देखे सामने हो रहा है, light को मैंने on रखा हुआ है, वैसे आम तोर पे जो projectors होते हैं, उन्हें हम अंधेरे में ही देखते हैं, तो मैं जो light है उसे off कर दे काफी बढ़िया output दे रहा है, अगर आप डाक रूम में इसे देख रहे हैं, तो काफी बढ़िया experience आपको मिल सकता है, interface अगर आप देखे तो वैसा ही है, जैसा कि आपको samsung के tvs पर मिलता है, ये देखे, same प्रकार के menu options, और ये samsung tv plus feature के साथ में आता है, मतलब कि आप immediately content है वो देखना शुरू कर सकते हैं, ये एक तरह से free content है, ये जो setting का option है, ये आप देख सकते हैं, कि जो keystone है, ये autopay set किया हुआ है, और focus जो है, ये भी autopay set किया हुआ है, अब ये जो दो चीज है, ये automatically, जो projector है, ये handle करने वाला है, क्यूंकि ये जो projector है, काफी छोटा है, compact है, तो जाहिर है कि आप इसे move करने वाले हैं, तो मैं आपको थोड़ा सा इसे move करके दिखाता हूँ, ये लिजिए, मैंने इसे यहाँ पर move कर दिया है, देखिए कि इस प्रकार से, जो projection है, ये automatically अपने आपको correct करने वाला है, इसके लिए बहुत ही जरूरी है कि आपको एक stable surface से रखना है, फिलाल मैं यहाँ पर इस प्रकार से रखता हूँ, ताकि ये set कर ले अपने आपको, ये देखिए इसमें अपने आपको adjust कर लिया है, और अब मैं फिर से जो original position है, उस पर लेके आता हूँ, देखिए कि इस प्रकार से, अब ये automatically कुछ दिर के बाद अपने option दिया हुआ है, ये जो feature है, इसे यूज करके आप इस प्रकार से, जो screen है, इसे कम या ज्यादा कर सकते हैं, वही same distance पर, और इसका एक और advantage ये है, क्योंकि ये जो projector है, इसे आप इस प्रकार से move कर सकते हैं, मैं ceiling पर इसे लेके जाता हूँ, तो ये दिखिए, अब जो projection है, ये यहाँ पर उपर के तरफ हो रहा है, ceiling पर मैं कर रहा हूँ, इस OS में जितने भी important applications हैं, जो कि ज़्यादा करके लोग use करते हैं, जैसे कि Netflix हो, Amazon Prime Video हो, Hotstar, Apple TV, YouTube, ये सारे applications यहाँ पर देख सकते हैं, कि pre-installed आये हुए हैं, और भी बहुत सारे options यहाँ पर आपको डिख जा क्या हुआ है, ये काफी interesting इसलिए है, क्योंकि for example, अगर आपको ये जो projector है, इसे entertainment के लिए use नहीं करना है, आप कोई function कर रहे हैं, और चाहते हैं कि कोई चीज ऊपर project हो, तो ये देखे, इस परकार से आप projection कर पाएंगे, काफी interesting लगता है, for example, अगर birthday है, birthday party है, तो आप ये happy birthday का जो text है, इसे wall पर project कर सकते हैं, ये देखे, काफी interesting दिखता है, और इसे आप customize भी कर सकते हैं, ये देखे, ये सारे options available हैं यहाँ पर, ये है happy birthday, smart calibration का भी option दिया हुआ है, जो की, जो white balance है, उससे adjust करता है, तो उसके लिए आपको ये जो process है, इसे follow करना है, smartphone का use करना है, और ये जो QR code है, इसे एक तरह से scan करना है, इस प्रकार से अपने आपको automatically calibrate करने वाला है, इसके लिए कुछ समय लगने वाला है, ये basically जो white balance है, उससे adjust करता है, ताकि जो colors है आपको काफी बढ़िया natural type के मिले, तो अब जो calibration है, ये देखे, अब ये हो चुका है, और मैं द things करके जो application है, उसे use करके आप ये जो projector है, इसके साथ में connect कर पाएंगे, और application से भी आप जो projector है, इसे control कर पाएंगे, in case ये जो remote है, ये घुम जाता है, आपको मिलता नहीं है, तो जो application है, इसमें भी आपको ये remote control का option मिलता है, तो आपका जो smartphone है, इसे आज रिमोट control के त साथ में आता है, mobile connection भी आप इसके साथ में कर पाएंगे, multiple Bluetooth devices को भी आप इसके साथ में connect कर पाएंगे, ये voice assistant भी support करता है, आपको दो options मिलते हैं, आप Bixby या फिर Amazon Alexa use कर सकते हैं, load YouTube, तो इसने ये YouTube का जो application है, इसमें जो pre-installed है, उसे load कर दिया है, यहाँ पर मैं मेरा ही YouTube क sound experience कर पाएंगे, bass भी काफी बढ़िया है, और जो sound की quality है, काफी बढ़िया है, loud भी है, movie watching के लिए और गेमिंग के लिए काफी बढ़िया है, इसमें two passive woofers है, और जो output है, ये है 5 watt का, ये full HD resolution support करता है, मैं आपको कुछ content दिखाता हूँ, साथ में जो sound quality है, वो भी आप चे yeah, triangle further, triangle further, just, just breeze, breeze, woo, let's take this thing higher, higher than you ever been, stay tall like every wrist, I mean higher, you ain't gotta settle in, no places they've never been, we going higher, no stop, take it to the top, even when the ball drops, my man, we going higher, Ambient mode में, ये देखिए, ये scene के भी options है, जो की काफी interesting है, इसे मैंने select किया हुआ है, तो ये, देखिए, इस प्रकार से, इस room में, इस प्रकार का cynic scene क्रेट करता है, जो की काफी amazing लगता है, actually, ये option भी available है, mountain का, ये भी काफी impressive लग रहा है, इस room में, मैंने एक light को on किया है, यहां से आपको अच्छा idea मिल गया होगा, ये देखिए, prism effect भी available है, और ये है lighting effects, मैं अपना जो smartphone है, इसे use करके, जो audio है, वो play कर सकता हूँ, basically, जो audio है, ये, जो projector है, इस पर play होने वाला है, और जब ये audio play होगा, एक तो आपको sound सुना ही देने वाला है, जो की काफी amazing है, प्लस आपको ये animation भी यहां पर दिखेगा, जो की जो projector है, ये project कर रहा है, इसे भी मैं mirror कर सकता हूँ, अगर आप एक gaming user है, तो आप इस projector पर games खेल पाएंगे, अगर आपके वास Samsung TV है, तो जो भी content आप Samsung TV पर देख रहे हैं, उसे आप इस projector पर mirror कर पाएंगे, और जो projector है, इसे आप किसी दूसरे room में रख सकते हैं, तो फिलाल मैं यहां पर इस प्रकार से इसे पकरता हूँ, आकि ये table पर इस प्रकार से display करें, तो यहां पर आप जो कोई content प्ले करता हूँ, Samsung TV प्लस ही प्ले करते हैं, तो यहां पर भी वही same content प्ले हो रहा है, इस projector को आप camping, house parties, अगर आपको बड़े screen पर matches देखना है, तो यह जो projector है, definitely बहुत ही काम की चीज है, वैसे situations में, तो इस प्रकार के जो projector से इनका फाइदा बहुत है, अगर आपके पास power bank है, तो उसे आप यहां पर connect कर सकते हैं, और जो projector है, इसे power दे पाएंगे, 20,000 image का power bank है, उससे आपको तकरीब दो घंटे का usage time मिल सकता है, non-stop, और अगर आपको special battery base खरीदना है, तो वो भी आप खरीद सकते हैं, तो जो बेस है, उसे आप यहां पर connect कर सकते ह अगर आप यह projector खरीदना चाते हैं, Big TV Days, जो की 31st January तक चलने वाला है, उसके दौरान आप यह जो projector है, इसे खरीद सकते हैं, अधिक जानकरी मैंने वीडियो के description में दिया हुआ है, देखते रहिए